हाई, क्या आपने कभी सोचाए कि हमारा फैंका हुआ वेज एक्चली में जाता का है? कूडे दान में चला जाता होगा कोई उठा लेता होगा कूडे वाला ले जाता होगा ओके, बट वेर ड़स इवेंचुली एंड अप? I don't know हम जो भी trash road पे फैंकते हैं वो wind से या फिर rain water से drainage system में enter करता है और sewer pipe के through waterways में मिल जाता है और वहाँ से होते होते ये सारा trash oceans में जा पहुँशता है अब ये सारा कच्रा ocean में water current and wind की वजह से एक जगा इखटा हो जाता है जिन्हें garbage patch कहते हैं oceans में ऐसे 5 garbage patch बन चुके हैं जिसमेंसे जो सबसे बड़ा है वो north pacific ocean में है जिसे the great pacific garbage patch कहा जाता है और इस समय गार्बेज पैच का size 6 lakh square mile से भी जादा है which means France का तीन गुना और ये सिर्फ एक garbage patch का size है just think बाकी चारों का मिला के कितना हो जाएगा that is right इतना सारा waste oceans में हमारी वज़े से collect हो गया हाँ पर मैं रोड़ पे लेटर नहीं करता हूँ सारा कुरा dustbin में ही डालता हूँ okay so let's see हमारा dustbin में फैका हुआ कूडा कहां end up होता है जो भी कूडा हम dustbins में डालते हैं या कूडे वाले को दे देते हैं वो सबसे पहले आपके घर से collect होता है फिर वहां से वो open dumps या bins में फैका जाता है फिर local authorities उसे garbage trucks में collect करती हैं और landfills में dump कर देती हैं एक साल में around 277 million tons का solid waste generate होता है जिसमें से 80% waste landfills तक जा पहुँचता है रिपोर्ट के हिसाब से अगर ऐसा ही चलता रहा तो year 2050 तक इंडिया को New Delhi के size जितना landfills चाहिए होगा हाँ पर landfills से problem क्या होती है landfills से कई problem होती है first, air pollution waste की वज़े से landfill में methane gas produce होती है जो carbon dioxide से कहीं गुना जादा strong gas मानी जाती है इसी वज़े से landfill में कई बार आग भी लग जाती है जिससे air pollution increase होता है second, soil pollution जितनी land is waste से cover होती है वो पूरी contaminate हो जाती है जिसकी वज़े से soil pollution भी होता है third, harms natural life landfills में organic waste, solid waste, e-waste, sara waste मिक्स हो जाता है तो इसकी वज़े से जब birds और animals leftover food consume करने आते हैं तो food के साथ साथ कई बार वो solid waste भी consume कर लेते हैं जिसकी वज़े से वो severely suffer करते हैं that's really disturbing तो हम क्या कर सकते हैं reduce, reuse and recycle reduce, कुछ भी खरीदने से पहले जरूर सोचें कि क्या आपको इस product के actual में जरूरत है क्योंकि जितने कम products हम use करेंगे उतना ही कम waste हम generate करेंगे reuse, हमारी आदत बन गई है कि समान खराब होते ही हम उसे फैंक देते हैं उसे reuse या repair कराना सही नहीं समझते पर actual में चीजों को reuse करने से बहुत सारा waste बचाया जा सकता है recycle, हमारे घर के almost हर solid waste को recycle किया जा सकता है पर हम ये waste कूडे वाले को दे देते हैं जिससे सारा recyclable waste recycle नहीं हो पाता अगर इस waste को कबारी वाले को दे दिया जाए तो ये सारा waste recycle हो पाएगा और हम waste reduce कर पाएगे तो अगर आपको लगता है कि आपने इस वीडियो से कुछ सीखा तो इस वीडियो को share करिएगा specially बच्चों को जरूर दिखाईएगा so that उनको बच्चपन से ही इन 3 hours की value पता चले अगर हम आज से ही अपने बच्चों को waste न जनरेट करना सिखाएगे तो शायद हम पुराना waste तो कम ना कर पाएगे बट हम waste जनरेट करना जरूर कम कर पाएगे दाट्स फर दिस वीडियो सी यू नेक्स वेंस्टे थांक यू और टेक्केर